हाय फ्रेंड्स मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं अपनी मशीन में मोटर लगवा रही हूँ। मोटर मेरी मशीन में, जो मेरी घर वाली मशीन है, वहाँ की ये मोटर है, ठीक है। और ये मोटर भी ख़राब हो गई थी और ये जो पैडल है ये भी ख़राब हो गया था, तो ये मोटर को ठीक करके लाए हैं। ये इसे घर पे हम इजीली लगा सकते हैं, लेकिन इन्होंने ठीक की थी तो जो लगाने का चार्ज था वो इन्होंने फिर उसी में इंक्लूड कर दिया था कि हम फ्री में लगाएंगे, मतलब इसकी जो सर्विस है वो फ्री में देंगे अगर आप हमसे ये सारा काम कराओगे। तो हमने इनसे पैडल ख़रीदा था और इसको मोटर को ठीक कराया था। तो अब मैं इसको फिट करवा रही हूँ। तो पहले जैसे मेरी ये मशीन के हिसाब से मिलती है मोटर, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको, जहाँ पे मेरी पहले ये साइड में थी, लेकिन अब की अब की बार ये देख रहे हैं कोशिश करके यहाँ होती है कि नहीं होती है। अगर नहीं होती है तो फिर ये इनकी ये स्टैंड सा लेके आए हैं, पता नहीं वो क्या है, उसका नाम मुझे नहीं पता। ये मेरा जो मेरी पहली मशीन का सामान है ये वही पहले सेट करके देख रहे हैं, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि ये नहीं होगा क्योंकि इसका जो ये पटा बोलते हैं इसको पटा, और इसका सब कुछ चेंज करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे जैसे ये स्क्रू लगा रहे हैं तो वो निकल के लूज हो रहा है। तो घर पे इजीली लगा सकते हैं मोटर को। तो अगर यहाँ पे नहीं फिट होगी तो फिर ये तो जो इसका ये लकड़ी का फ्रेम है फिर इसी में ये देखेंगे, मतलब यहाँ से ये ना बार बार की जैसे ये चलाने की कोशिश करते हैं तो नीचे निकलती है। फिर ये बोल रहे हैं कि इसमें जो इसका पूरा फ्रेम होता है उसके ऊपर सेट करेंगे हम इसको। फिर मैंने कहा चलो वो कर दो, उसका थोड़ा अलग से चार्ज लगा था। तो आप इसे इजीली लगवा सकते हो। यहाँ पे हमारे साइड तो ये सस्ती ही लग जाती है मोटर। मैंने अपनी पुरानी मशीन के हिसाब से मेरी यहाँ साइड में ही लगी हुई थी, जो मेरी घर वाली मशीन है वो बीपीएल की है, तो वहाँ पे साइड में ही थी, लेकिन यहाँ पे ये लूज़ आ रही है बार बार की कसने से। वो कह रहे हैं कि मशीन मशीन का फ़र्क होता है, हो सकता है वो आपकी मशीन बड़ी हो, ये इसका जो ये यहाँ पे फिट नहीं आ रही है। तो लगभग यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं आई है, तो इन्होंने फिर वही किया। तो देखिए फिर से खोल रहे हैं और जो ये नीचे रखा है फ्रेम इसके ऊपर इसको ये सेट करेंगे। तो यहाँ पे ये पूरा अच्छा अच्छे से इसको टाइट करके फिर ये नीचे रखेंगे, जो ये लकड़ी का फ्रेम है इसके ऊपर रख के और फिर लगाएंगे, क्योंकि मोटर होनी बहुत ज़रूरी है मशीन में। कई बार ज़्यादा सिलाई करनी पड़ती है तो पैर दुखते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको इसको लगवा ही लिया। तो अभी उसके बाद ये होल भी करेंगे ड्रिल मशीन से, क्योंकि ड्रिल मशीन द्वारा ही नीचे होल करके तब इसको अच्छे से सेट करेंगे। लेकिन हाँ थोड़ा जैसे मोटर वाली मशीन होती है ना, तो वो थोड़ी सी आवाज़ करती हैं। और ये मोटर कई तरीके की आती हैं, मेरे पास तो थी पहले ही मोटर, इसमें थोड़ी बहुत कमी थी, वो इन्होंने ठीक कर दी। लेकिन जो इसका पैडल था जिसे हम चलाते हैं वो पूरा ही ख़राब हो गया था।
ये लगभग साढ़े तीन सौ, चार सौ का आ जाता है तो इतने का उसमें खर्चा हो रहा था। हमने सोचा चलो नया ही ख़रीद लेते हैं, फिर हमने इनसे ही नया मंगा लिया। तो यहाँ पे अब ये ड्रिल मशीन से होल कर देंगे। और आप कहो तो मैं एक स्पेशली वीडियो ऐसे शेयर करूँगी जल्दी ही। अभी तो खैर इन्होंने फ़िट कर दिए क्योंकि हमारा जो लगा, क्योंकि जो सर्विस थी वो फ्री थी इसके साथ तो इसीलिए हमने यहाँ पे इसको अच्छे से इन्होंने यहाँ पे फिट कर दिया है, होल कर दिए हैं और नीचे से स्क्रू डाल के और इसको बस कस देंगे अच्छे से ताकि ये हिले ना अच्छे से। और बाकी इतनी ही वीडियो थी ये, बाकी की मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि ये चलाने के बाद <laughs> कैसी है। उस अब तो खैर मैंने काफ़ी मतलब मुझे लगभग क्या बताऊँ, मुझे दो साल हो गए बिना मोटर की मशीन पे काम करते हुए, क्योंकि घर पे लगी हुई थी मोटर मोटर सारा सामान मैं निकाल के लेके आ गई उसका, लेकिन यहाँ पे फिट नहीं करवा पाए। वो ऐसी ही रखी थी, इसका पैडल ख़राब था, आजकल आजकल करते करते फिर ये लॉकडाउन लग गया, कोरोना आ गया, तो बस ऐसे ही रह गई। लेकिन आज मैंने सोच ही लिया कि आज लगवाना है, तो घर पे ही आ गए थे ये पूरा अच्छे से इसको काम करने सेट करने के लिए। और आप भी अपनी मशीन में ये मोटर लगवा सकती हैं, अगर आपकी पैरदान की मशीन है तो मोटर होना बहुत ज़रूरी है, उससे पैर भी नहीं दुखते हैं और मतलब जल्दी हो जाता है काम। मोटर इसलिए ज़रूरी है, जैसे मान लो कोई बड़ी सिलाई करनी है, कोई गाउन बनाना है, उसका नीचे का घेरा फोल्ड करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ों के लिए ये बहुत मतलब थोड़ा सा जल्दी हो जाता है काम, इसलिए होनी चाहिए मोटर। और ये जो मेरी मोटर है ये ऐसी है कि इसे हम इन्वर्टर से भी चला सकते हैं। गांव में तो लाइट का प्रॉब्लम होता था तो इन्वर्टर से ही चलाती थी। बाकी मैं जल्दी इसकी एक और वीडियो शेयर करूँगी। धन्यवाद।